दोस्तों मोटर बाइक मैन्युफैक्चरिंग के मामले में भारत ने जापान को भी पीछे कर दिया है और आज दुनिया की पांच सबसे बड़ी मोटर बाइक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में चार कंपनी भारत की है और एक विदेशी कंपनी है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि वो कौन सी कंपनी है जिसने जापान की बाइक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को पीछे छोड़ दिया है और दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा टू व्हीलर बाइक मैन्युफैक्चरिंग करने वाला कंपनी बन गया है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं all India affairs. नाउ आप ये आर्टिकल देख पा रहे होंगे, tvs कंपनी ने जापान की yamaha को पीछे कर दिया है और अब tvs दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा टू व्हीलर मेकर बन गया है। आपको बता दें कि आज से सत्रह महीने पहले tvs मोटर कंपनी का जो मार्केट वैल्यू है वो yamaha के मार्केट वैल्यू से आधे से भी कम था, लेकिन आज सिर्फ सत्रह महीने के बाद tvs ने yamaha को पीछे कर दिया है। ऐसा इसलिए हो पाया है क्योंकि इन्वेस्टर ने सिर्फ भारत में ही नहीं विदेशों में भी tvs बाइक को एक्सपोर्ट किया है। इन्होंने भारत के साथ साथ इंटरनेशनल मार्केट में भी tvs बाइक को एक्सपोर्ट किया है। एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग पिछले छह महीनों में चेन्नई की tvs मोटर्स का जो टोटल मार्केट कैप है वो सैंतीस परसेंट तक बढ़ गया था, जो 9.2 बिलियन डॉलर हो चुका था। वहीं yamaha मोटर्स का मार्केट कैप में 1.6 बिलियन डॉलर का गिरावट देखा गया और वर्तमान में yamaha का मार्केट कैप 8.8 बिलियन डॉलर है। अभी बजाज ऑटो 19 बिलियन डॉलर के मार्केट कैप के साथ टॉप पर है। इसके बाद 11.5 बिलियन डॉलर के साथ आयसर मोटर दूसरे नंबर पर है और हीरो मोटो कॉर्प पांचवें नंबर पर है। वर्तमान में tvs ने अपना इलेक्ट्रिक स्कूटर भी लॉन्च कर दिया है। इसके अलावा और भी नए नए मॉडल्स tvs ने लॉन्च किए हैं जो लोगों को बहुत ही पसंद आ रहा है, जिससे tvs कंपनी भारत के साथ साथ दुनिया के बाजार में भी अपना पकड़ बना रही है। पिछले छह सालों में बाजार में tvs स्कूटर की हिस्सेदारी सोलह प्रतिशत से बढ़कर तेईस प्रतिशत तक हो गई है। वहीं tvs का जो स्पोर्ट बाइक है वो लोगों को काफी पसंद आया है, जिससे 125 सीसी से ज्यादा की tvs बाइक में तेरह से सत्रह प्रतिशत तक का ग्रोथ देखा गया है। एक विदेशी ब्रोकरेज ने कहा कि tvs के डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट मार्केट दोनों में फायदा होने वाला है, अब इसकी मांग और बढ़ेगी। उनका कहना है कि भारत की टू व्हीलर इंडस्ट्री बहुत ही तेजी से ग्रो कर रही है। आपको बता दें गाइस कि दुनिया की दस सबसे बड़ी टू व्हीलर बनाने वाली कंपनी में तीन कंपनी चीन की है। जैसा कि आपको पता होगा कि हीरो मोटर्स कॉर्प भारत की फेमस बाइक कंपनी है। इसके सीईओ का कहना है कि भारत में उन्होंने हार्ले डेविडसन बाइक की तीन मॉडल लॉन्च किया है, जिसकी कीमत दो लाख चालीस हज़ार से दो लाख अस्सी हज़ार तक है और सिर्फ चौबीस घंटों में ही उन्होंने एक हज़ार बाइक की डिलीवरी की है और बाइक डिलीवर करने के बाद उन्होंने फिर से नई बुकिंग स्टार्ट कर दी है। इन्होंने कहा कि जुलाई 2023 के बाद हार्ले डेविडसन को पूरे भारत में पसंद किया जा रहा है और यही कारण है कि सिर्फ एक महीने के भीतर पच्चीस हज़ार से ज़्यादा बाइक की बुकिंग की गई है और इतनी ज़्यादा बुकिंग होने के बाद कंपनी ने अपनी प्रोडक्शन बढ़ा दी है और अगले चार से पाँच महीने के भीतर सबको बाइक की डिलीवरी कर दी जाएगी। अभी हीरो मोटो कॉर्प का टारगेट है कि वो तेरह लाख से ज़्यादा बाइक बेच सके, क्योंकि पिछले साल के त्योहारों में इन्होंने बारह लाख बाइक बेचा था। इस बार कंपनी नई मॉडल की बाइक भी लॉन्च कर रही है जो लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। तो दोस्तों ये थी भारत के टू व्हीलर इंडस्ट्री की letest update. आपको क्या लगता है गाइस, भारत की टू व्हीलर बनाने वाली कंपनी सच में ग्रो कर रही है? अपने राय comment बॉक्स में दें और ऐसे ही letest update जानने के लिए हमारे चैनल से जरूर जुड़े।